Hello everyone, welcome back to the channel. मेरा नाम है शिखा और आज हम करेंगे अपना चैप्टर the interview, जिसके ऑथर का नाम है क्रिस्टोफर सिल्वेस्टर। इतना याद हो गया? ओके, अब हम बिना किसी देरी के इस चैप्टर को पढ़ेंगे। बेसिकली इस चैप्टर में ये बताया हुआ है कि जो Interview है वो 130 साल पहले ही डिस्कवर हो गया था, लेकिन कई लोग इसको अच्छा मानते हैं, कई लोग इसको बुरा मानते हैं। तो उन दोनों के लिए जो अच्छे और बुरे एस्पेक्ट्स हैं उन दोनों के लिए इसका पार्ट वन एंड पार्ट टू है। पार्ट वन में इसको बुरे एस्पेक्ट से बताया हुआ है और पार्ट टू में एक Interview लिया गया है उम्बर्टो इको का, जो कि एक इटालियन नॉवेलिस्ट हैं। बेसिकली उनके बारे में हम इस चैप्टर में बात करेंगे। छोटा सा ही है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। डिटेल में इसको आज हम पढ़ेंगे। कोई भी डाउट है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करके डीएम कर सकते हो और ये जो नोट्स है वो आपको मिल जाएंगे टेलीग्राम पर, है ना। अब हम स्टार्ट करते हैं। ऑथर के बारे में बताया हुआ है जो कि हमें पढ़ना है नहीं। अब इसका इंट्रोडक्शन वो मैं आपको यहीं पर बता दूंगी। इसकी थीम भी मैंने आपको बता दी है कि कई लोग जो है Interview को बहुत ज़्यादा अच्छा समझते हैं, कई लोग जो है बुरा समझते हैं, नेगेटिव वे में लेते हैं। तो आज हम करेंगे, मतलब इसी वीडियो में इसका पार्ट वन भी पढ़ेंगे और पार्ट टू भी पढ़ेंगे, है ना। पार्ट वन से स्टार्ट करते हैं, जिसमें हमें ये बता रखा है कि Interview जो है वो एक बैड मतलब एविटेबल चीज़ है, ठीक है। अब Interview जो है पार्ट वन के अकॉर्डिंग अब हम बात करते हैं। Interview जो है वो इनएविटेबल पार्ट बन गया है जर्नलिज्म का, मतलब जर्नलिज्म की फील्ड में, मीडिया की फील्ड में Interview बहुत कॉमन हो गया है और ये 130 साल पहले डिस्कवर कर दिया गया था और ये इतना ज़्यादा कॉमन है। जो एजुकेटेड लोग हैं वो ये बिलीव करते हैं कि किसी ना किसी ने एक बार अपनी लाइफ में ज़रूर किसी ना किसी का Interview देखा होगा, ठीक है। हम सब ने भी देखे हुए हैं Interview एक तरीके से, और हम सब ने अपनी लाइफ में एक ना एक बार Interview का एक्सपीरियंस भी किया होगा। अब क्योंकि ये इतना कॉमनली यूज़ है लेकिन ये अनबिलीवेबल नहीं है कि बहुत सारे लोग जो है इसके बारे में कॉन्फ्लिक्टिंग व्यूज़ रखते हैं, मतलब कि इसके यूजेज और डिस मतलब एडवांटेजेस के बिहाफ पे सब ये लोग ये मानते हैं कि इसकी कोई गुडनेस वाली चीज़, मतलब एक तरीके से Interview क्या होता है जो कि किसी इंसान का सच बता देता है। Interview एक आर्ट की तरह है और कई लोग जो है इसकी गुडनेस को बिलीव करते हैं। लेकिन अगर हम Interview की पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें, Interview मतलब जो Interview लेता है उनके पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें, तो ये एक इंसान की पर्सनल लाइफ में अनवांटेड इंटरवेंशन है कि किसी भी इंसान के पर्सनल लाइफ में हम दखलंदाजी करते हैं थ्रू the interview, है ना। ये माइंड ऑफ रीडर्स, जो रीडर्स होते हैं जो Interview को रीड करते हैं या फिर देखते हैं, तो रीडर्स के माइंड में एक पिक्चर बना देते हैं कि वो एक पर्टिकुलर इंसान कैसा है, है ना। वो जो भी अपने Interview में बोलेगा वो दूसरे के ऊपर छाप छोड़ेगा। तो एक तरीके से Interview जो है किसी इंसान की आइडेंटिटी को छीन लेता है। अब बहुत सारी फेमस पर्सनालिटीज़ हैं जिनका जिनके माइंड के ऊपर बहुत बड़ा बैड इंप्रेशन पड़ता है इन इंटरव्यूज़ की वजह से। एक कॉस्मोपॉलिटन राइटर है जिनका नाम क्या है, वी एस नायपॉल। उनको ये लगता है कि बैड Interview की वजह से पूरी लाइफ, जैसे हमारे शरीर पर कहीं पे घाव हो जाता है ना, तो वैसे ही एक अगर कोई बैड Interview चला जाए ना किसी का भी, तो पूरी लाइफ के लिए घाव बन के रह जाता है उनके ज़िंदगी पर, है ना। इवन जो एलिस इन द वंडरलैंड हम सबने देखी भी है मूवी और पढ़ी भी है छोटी क्लासेस में, तो उसके जो क्रिएटर है वो कभी भी अपना Interview नहीं देना चाहते। वो इस Interview या फिर इंटरव्यूअर से बहुत डरते हैं, है ना। वो ये उनको ये डर लगता है कि बहुत सारे लोगों की अटेंशन जो है उनके ऊपर आएगी, सब उनके बारे में बातें बनाएंगे, तो इसलिए वो उन लोगों से बहुत दूर रहते हैं जो कि एलिस इन द वंडरलैंड की क्रिएटर को जानते हैं, है ना, या फिर ऐसे लोगों से दूर रहते हैं जो उनका ऑटोग्राफ जानते हैं। वो जो है अपने सक्सेस की टेल्स वैसे ही बता देते हैं, बट वो ये नहीं चाहते कि कोई उनका Interview ले, क्योंकि वो इन सब चीज़ों से बहुत दूर रहते हैं कि कोई मेरा Interview ले, आई डेंट लाइक इस तरीके से उनके थॉट्स हैं, ठीक है। अब यहाँ पर एक और जो रूडयार्ड किपलिंग है वो Interview से बिल्कुल ही अगेंस्ट रहते हैं। वो कहते हैं कि जो मतलब इस चैप्टर में बताया हुआ है कि जो रूडयार्ड की वाइफ है उन्होंने अपनी डायरी में एक इंसिडेंट को लिखा हुआ है, एक इंसिडेंट को रिकॉर्ड किया हुआ है कि कैसे उनका बॉस्टन में एक दिन दो रिपोर्टर्स ने ख़राब कर दिया, और उसने उन्होंने जो उनकी वाइफ है रूडयार्ड की, उन्होंने ये भी लिखा है कि कैसे उनके हस्बैंड ने मना कर दिया Interview में अपीयर होने के लिए। अकॉर्डिंग टू हिम, रूडयार्ड के अकॉर्डिंग इंटरव्यूज़ जो है वो हमेशा ज़िंदा रहते हैं, और इंटरव्यूइंग बेसिकली मेरे हिसाब से तो एक क्राइम है। कौन कहते हैं ये बात? रूडयार्ड, ठीक है। कहते हैं जैसे क्राइम की पनिशमेंट मिलती है ना, वैसे भी इंटर, वैसे ही Interview एक तरीके का क्राइम है जो कि आपकी पर्सनल लाइफ में कुरेद कुरेद के आपकी चीज़ें निकलवा लेता है और लोग जो है आपके बारे में ओपिनियंस बनाने लग जाते हैं। बेशक आप उस तरीके के इंसान ना हो, लेकिन फिर भी आपकी कही हुई बातों से जो लोग हैं वो आपके माइंड में, अपने माइंड में एक पिक्चर बना लेते हैं और वो हमेशा ही उनके माइंड में रहती है वो चीज़ें, है ना। उसके बाद ये बहुत ही ज़्यादा अनप्लीजेंट एक्सपीरियंस है Interview का, और जो इंसान जिसके पास सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं है वही ऐसे करता होगा काम, बेसिकली Interview देता होगा, ऐसा उनका कहना है, है ना। अब एक फेमस english नॉवेलिस्ट हैं या फिर जर्नल और जर्नलिस्ट है जिनका नाम एच जी वेल्स है, वो ये कहते हैं कि Interview जो है वो एक बेकार सा एक्सपीरियंस है, अनप्लेजेंट एक्सपीरियंस है, लेकिन 40 साल बाद उन्होंने Interview किया था एक रशियन रेवोल्यूशनरी को, जॉर्ज स्टेलिन ने। और दूसरे राइटर हैं एक सोन बेलो। अब यहाँ पर उन्होंने कमेंट किया था कि Interview बिल्कुल ऐसा लगता है जैसे उनके कोई ये जो हवा की नली है ना उसके ऊपर किसी ने फिंगर फिंगर टिप्स लगा दी हो। मतलब Interview जो है मुझे बहुत ही ज़्यादा सफोकेटिंग सा लगता है जब भी मैं Interview के लिए बैठता हूँ। अब इसके इतने सारे ड्रॉबैक्स हैं कई लोगों के लिए, लेकिन Interview जो है वो एक पर्पस को फुलफिल करता है। वो क्या पर्पस है, वो क्या मकसद है Interview लेने का, कि वो ऑडियंस के साथ कम्युनिकेट कर सकते हैं। अब डेनिस ब्रायन है एक, उनके उनके अनुसार Interview जो है वो हमें लोगों का एक क्लियर इंप्रेशन देता है कि वो किस टाइप के इंसान है, है ना। अब एक इंटरव्यूअर जो है दूसरे से इन, दूसरे कैंडिडेट से इंटर क्वेश्चंस पूछेगा तो उससे क्या होता है, एक पावर और एक इन्फ्लुएंस मिलता है। तो इसके साथ काफ़ी सारे फ़ायदे भी है और काफ़ी सारे नुकसान भी है। Now will go towards the part number two. ये जो पार्ट है ना बेसिकली वो एक Interview लिया गया है किसका, उम्बर्टो इको का, और वो कौन है, एक इटालियन नॉवेलिस्ट हैं। वो बेसिकली अपने जो नॉवेल्स हैं वो संडेज को लिखते हैं, और उम्बर्टो इको का जो मतलब Interview है वो कौन लेते हैं, मुकुंद पद्मनाभन, ठीक है। और वो द हिंदू न्यूज़पेपर के एडिटर होते हैं और वो इनको इनवाइट करते हैं उम्बर्टो इको को। उम्बर्टो इको जो है वो प्रोफेसर है यूनिवर्सिटी ऑफ बोलोग्ना के, इटली में उस टाइम पे। और जो उम्बर्टो इको हैं वो किस चीज़ के ऊपर लिखते थे, सेमियोटिक्स। सेमियोटिक्स क्या होती है, स्टडी ऑफ साइंस, जो साइंस होता है ना उनकी स्टडी, उसके ऊपर लिखते थे और अपनी राइटिंग्स की इंटरप्रिटेशन करते थे। और जो मिडल एजेस में, जितने भी मिडल एजेस में चीज़ें हुई हैं उनकी ब्यूटीज़ पर वो लिखा करते। उसके बाद उन्होंने फिक्शन लिखना स्टार्ट कर दिया, फिक्शन लिखा, अकेडमिक टेक्स्ट लिखी, एसेज लिखे, बच्चों के लिए बुक्स लिखी, आर्टिकल्स लिखे न्यूज़पेपर के लिए। और उन वो फेमस कब हुए, जब 1980 में उनका एक जो उनकी एक बुक थी the name of the rose, वो बेस्ट सेलर बन गई थी। तब उम्बर्टो इको जो थे वो बहुत ही ज़्यादा फेमस हो गए थे। अब Interview स्टार्ट हो जाता है जिसमें मुकुंद जो है उम्बर्टो की तारीफ करते हुए कहते हैं कि एक इंसान इतने सारी चीज़ों में कैसे माहिर हो सकता है। तो उम्बर्टो इस चीज़ का जवाब देते हुए कहते हैं कि आप सबको लगता होगा कि मैं अलग-अलग काम करता हूँ, जैसे बच्चों के लिए बुक्स भी लिखता हूँ, एकेडमिक एसेज, टेक्स्ट लिखता हूँ, फिक्शन लिखता हूँ, लेकिन मैं एक्चुअल में सेम ही चीज़ करता हूँ। तो मुकुंद जो है उनसे क्यूरियसली पूछते हैं, सेम चीज़, सेम थिंग, इस तरीके से। तो उसके बाद वो कहते हैं कि आ, मैं वर्ड्स में तो अच्छे से एक्सप्लेन नहीं कर पाऊँगा, लेकिन मेरे ना बहुत सारे फिलोसफिकल इंटरेस्ट है, मतलब मेरे दिमाग में काफ़ी सारी फिलोसफीज़ आती रहती हैं और मेरे जो ये दिमाग के थॉट्स हैं वो मैं क्या करता हूँ, उन थॉट्स को अकेडमिकली लिख देता हूँ नॉवेल्स की फॉर्म में या फिर अपने वर्क्स की फॉर्म में। अगर मैंने बुक्स लिखी है बच्चों के लिए तो उसमें मैंने non fiction non fiction non violence के बारे में लिखता लिखा है कि हमें लड़ाई नहीं करनी चाहिए, पीस के बारे में लिखा है जो कि एथिक्स के ऊपर बेस है। तो मेरे अंदर काफ़ी सारे फिलोसफिकल इंटरेस्ट है जिनको मैं लिख लिख के अपना पूरा कर लेता हूँ। उसके बाद वो बात करते हैं एक सीक्रेट के बारे में। वो सीक्रेट क्या है कि मैं जो हूँ वो एम्प्टी स्पेसेस ऑफ टाइम के अंदर काम करता हूँ, जिसको वो कहते हैं इंटरस्टाइसिस, है ना। ये इंटरस्टाइसिस या फिर ये एम्प्टी स्पेसेस हमारी लाइफ में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। कहते हैं कि मान लो आपने यूनिवर्स में से जितने भी अब यूनिवर्स में ये यूनिवर्स है मान लो, इसके अंदर काफ़ी सारी चीज़ें हैं, प्लैनेट्स हैं, सन है, है ना, और काफ़ी सारी गैलेक्सीज हैं, स्टार्स हैं और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, और इसके बीच में काफ़ी सारा एम्प्टी स्पेस भी है। वो कहते हैं कि अगर तुम इस एम्प्टी स्पेस को हटा दोगे तो फिर यूनिवर्स बहुत कम कॉम्पैक्ट हो जाएगा, मतलब बहुत ही ज़्यादा भिच्चा भिच्चा सा हो जाएगा, बिल्कुल एक मुट्ठी जैसा हो जाएगा अगर तुम ये सारे एम्प्टी स्पेस हटा दो तो, है। तो वो कहते हैं कि मान लो अगर मेरा कोई गेस्ट आ जाता है घर पे और वो एलिवेटर से आ रहे हैं मतलब मेरे रूम की तरफ, है ना, तो मैं क्या करूँगा कि उसमें कई लोग क्या करते हैं, इतने में लोग जो है वो वेस्ट कर देते हैं अपना टाइम खाली बैठ कर अपने गेस्ट का वेट करके। तो मैं क्या करता हूँ, उस एम्प्टी टाइम को जिसमें मेरा कोई मतलब उस एम्प्टी टाइम को जिसमें मैं कुछ नहीं कर रहा, जिसको मैं इंटरस्टाइल्स बोलता हूँ, उसमें एक आर्टिकल लिख लूँगा। तो मैं जो हूँ खाली टाइम में काम करता हूँ, इस तरीके से वो बताते हैं। और फिर मुकुंद जो है वो इस बात को सुन के कहते हैं कि आप सच्ची में अनडाउटफुली यूनिक हो, जो एक ऐसा कंसेप्ट आप हमें दे रहे हो। उसके बाद वो कहते हैं कि आपका जो लिखने का स्टाइल है, मतलब जितने भी हमने आपके आर्टिकल्स वगैरह पढ़े हैं, आपका जो लिखने का स्टाइल है वो थोड़ा अलग है अकेडमिक स्टाइल से, है ना। आपके लिखने के स्टाइल में फॉर्मलनेस नहीं है, है ना, उसके अंदर एक पर्सनल टच है एक तरीके से। सो उम्बर्टी उम्बर्टो की जो राइटिंग्स है वो काफ़ी ज़्यादा प्लेफुल है और पर्सनल टच है। बेसिकली आपने english के टेक्स्ट देखे होंगे, उसमें कितने सारे फॉर्मल चीज़, फॉर्मली सब कुछ लिखा होता है, वो पढ़ने में बोरिंग रहते हैं, लेकिन उम्बर्टो की राइटिंग में काफ़ी ज़्यादा प्लेफुलनेस और पर्सनल टच है। सो यहाँ पर वो इको से इंटेंशनली पूछते हैं कि आपने ये इनफॉर्मल वे ऑफ राइटिंग खुद अपनाया है या आपका ये हमेशा से ही था। तो उम्बर्टो कहते हैं कि मैं बेसिकली जब इटली में अपनी डॉक्टरेट कर रहा था तो मेरी जो थीसिस थी वो सबसे अलग थी और मैं, अ, मैंने अपनी रिसर्च में बहुत सारे ट्रायल एंड एरर्स करे और तब जाके अपनी थीसिस बनाई थी। बाकी लोग क्या करते हैं, कुछ ही अपनी तरफ से मनगढ़ंत कहानियाँ बताते बनाते हैं, उसको करेक्ट करते हैं, फिर कंक्लूजन देते हैं। मेरी जो थी वो ट्रायल एंड एरर के अकॉर्डिंग थीसिस थी मेरी, जिसकी वजह से मेरी जो थीसिस थी वो एक प्रोफेसर ने पब्लिश भी करी थी एज अ बुक। तो मेरे को 22 की एज में रियलाइज़ हुआ कि सबसे ज़्यादा सही तरीका क्या है लिखने का, कि हम जो है किसी भी एसे को या फिर किसी भी चीज़ को एक नरेटिव टोन में लिखें, कि हम एक कहानी बता रहे हैं, एक फॉर्मल तरीके में लिखेंगे बड़ा वो तो बड़ा बोरिंग हो जाएगा, कोई नहीं पढ़ेगा ऐसी चीज़ों को। तो इसलिए हमें कोई भी चीज़ लिखनी है तो नरेटिव टोन में लिखो जिसमें एक पर्सनल टच हो, जिससे लोगों को अपनापन फील हो, इस तरीके से। सो इसलिए that is not an informal way जिसमें मैं लिख रहा हूँ, जो यहाँ पर मुकुंद ने क्वेश्चन पूछा था कि आपका वर्क जो बहुत अलग है, मैं जो हूँ अपने ट्रायल एंड एरर के बेसिस पे ही अपने वर्क्स को लिखता हूँ। Probably there was a reason why he was started writing novels, और इसी वजह से शायद मैं पचास की एज के बाद नॉवेल्स लिखना स्टार्ट कर दिया था मैंने, है ना। तो वो बताते हैं फिर कि उनके एक ऐसे फ्रेंड है जिनका नाम क्या है, रोलैंड बैर्थेस, वो जो है एसेइस्ट थे, मतलब ऐसे लिखा करते, लेकिन बाद में वो एक नॉवल नॉवलिस्ट बनना चाहते थे, लेकिन जब तक वो नॉवलिस्ट बनते तब तक उनकी डेथ हो चुकी थी। While for Eco it happened by accident, और मैं जो हूँ मेरे साथ तो एक बड़ा एक्सीडेंट के साथ हुआ, क्योंकि मैं जैसे अपने सारे काम जो है वो नरेशन के थ्रू, नरेशन की फॉर्म में लिखता हूँ, मतलब एक कहानी की फॉर्म में लिखता हूँ, तो मेरे अंदर बहुत सारी कहानियाँ बनने लग गई, मतलब मुझे काफ़ी सारी चीज़ें जो है वो लिखने का शौक होने लग गया। अब जैसे लंबे राइटिंग्स होते हैं तो वो नॉवल की फॉर्म में लिखे जाते हैं, तो इसलिए मैंने क्या किया, मैंने नॉवेल्स लिखना स्टार्ट कर दिया आफ्टर द एज ऑफ फिफ्टी, है ना।
उसके बाद उनकी नॉवेल्स को पॉइंट आउट करते हुए मुकुंद कहते हैं कि आपकी वो जो बुक थी या फिर आपका जो नॉवल था the name of the rose, वो बहुत ज़्यादा फेमस हो गया, तो इसके फेमस होने का क्या कारण है, है ना? और from an famous academic he went to famous novelist. और कहते हैं कि आप जो है पहले प्रोफेसर थे, मुकुंद कहते हैं बात कि आप जो है पहले प्रोफेसर थे, आप जो है आप फेमस नॉवलिस्ट हो गए हो और आपने तो ट्वेंटी से ज़्यादा स्कॉलरी वर्क्स और पाँच नॉवल भी लिखे हुए हैं। तो उम्बर्टो कहता है ट्वेंटी स्कॉलरी वर्क्स नहीं, मैंने फोर्टी नॉन फिक्शन पीसेस लिखे हुए हैं। तो हमें वो कहते हैं कि अच्छा फोर्टी स्कॉलरी आर्टिकल्स लिखे हुए हैं आपने, और वो भी सेमियोटिक्स पे यानी कि स्टडी ऑफ साइंस के ऊपर, और क्या आपको थोड़ा अजीब लगता है कि लोग आपको फेमस नॉवेलिस्ट के रूप में जानते हैं? तो उम्बर्टो इको कहते हैं कि हाँ, मुझे थोड़ा अजीब तो लगता ही है कि लोग मुझे एज अ नॉवेलिस्ट की तरह उसमें जानते हैं, बल्कि मैं जो हूँ वो एक अकेडमिक कम्युनिटी से बिलोंग करता हूँ, मैं एक यूनिवर्सिटी प्रोफेसर हूँ जो कि सिर्फ संडेज को नॉवल लिखता हूँ, तो how I can be the novelist, है ना। मैं तो अकेडमिक कॉन्फ्रेंसेस को अटेंड करता हूँ, मैं आ, किसी राइटर की मीटिंग में नहीं जाता, मैं किसी पेन क्लब्स में नहीं जाता जैसे बाकी राइटर्स करते हैं। ऑन द अदर हैंड मैं जो हूँ बल्कि नॉवेल्स लिखने में थोड़ा सा जैसे मैं नॉवल लिखता हूँ उसकी वजह से मैं इतना फेमस हो पाया, just because of novel writing. So that's why लोग ये सोचते हैं कि मैं एक नॉवलिस्ट हूँ, बट एक्चुअल में मैं एक यूनिवर्सिटी प्रोफेसर हूँ, है ना। और वो कहते हैं कि वैसे तो नॉवल लिखने की वजह से मैं इतने सारे लोगों के थ्रू फेमस हुआ हूँ, बट अगर मैं सिर्फ सेमियोटिक्स पे ही लिखता तो इतने ज़्यादा लोग मुझे नहीं जान पाते, है ना। मुकुंद ने आ, मुकुंद ने फिर अपना टॉपिक चेंज कर दिया और उन्होंने मेंशन किया कि जो name of the rose novel है फिर बुक है, ये बड़ा सीरियस नॉवल है, लेकिन फिर भी इतनी सारे लोगों तक इतना ज़्यादा फेमस हो गया। इसके अंदर डिटेक्टिव स्टफ है, मेटाफिजिक्स है, थियोलॉजी है, मेडिवल हिस्ट्री है और काफ़ी तो वो पूछते हैं मुकुंद उम्बर्टो से कि आपको अपनी सक्सेस पे थोड़ा सरप्राइजिंग फील होता है? तो उम्बर्टो कहता है कि ऐसे तो वो इसमें सरप्राइजिंग वाली बात नहीं है, बल्कि जो जर्नलिस्ट हैं, जो पब्लिशर्स हैं, वो ज़्यादा सरप्राइज रहते हैं। तो वो कहते हैं कि एक बिलीव बन गया है कि लोगों को ना इजी रीडिंग एक्सपीरियंस चाहिए होता है, बल्कि ऐसा नहीं है, बहुत सारे लोग जो है वो हार्ड रीडिंग को भी प्रेफर करते हैं, है ना। और मेरा जो नॉवल है वो एक चैलेंजिंग रीडिंग एक्सपीरियंस है जो एक स्मॉल परसेंटेज ऑफ पॉपुलेशन तक पहुंच पाया है। बेसिकली वो ये भी कहते हैं कि मैं जो हूँ वो मियामी वाइस और इमरजेंसी रूम नाम के शोज़ देखता हूँ, वो भी डिनर के बाद, लेकिन मैं इन्हें पूरा दिन नहीं देख सकता, है ना, मैं जो हूँ सिर्फ डिनर के बाद प्रेफर करूँगा। तो, तो इसलिए उम्बर्टो कहते हैं कि मैं ऐसे ही जो मेरा नॉवल है जो कि थोड़ा हार्ड या फिर चैलेंजिंग रीडिंग वाला है, वो भी लोगों को जो हार्ड चैलेंजिंग को प्रेफर करते हैं वो इसलिए इतना ज़्यादा फेमस हो पाया है, जबकि उसके अंदर काफ़ी सारी हिस्ट्री और हिस्ट्री पढ़ते वक्त तो लोगों को नींद भी आती है, बट फिर भी क्योंकि उसमें हार्ड रीडिंग है तब भी लोग जो है उसको पढ़ते हैं, वो भी मज़े के साथ, है ना। उसके बाद उम्बर्टो जो है वो बोलते हैं कि जब मैं आ, मैंने इस नॉवल को पूरा किया तो जो मेरे पब्लिशर्स थे, अमेरिकन पब्लिशर थे, उन्होंने सोचा कि तीन हज़ार से भी ज़्यादा कॉपीज़ इस कंट्री में बिक नहीं सकती, क्योंकि उनकी जो नॉवल की लैंग्वेज थी वो लैटिन लैंग्वेज थी और लैटिन लैंग्वेज अमेरिका में ज़्यादातर जानी नहीं जाती। लेकिन फिर भी उनकी जो कॉपीज़ है वो तीन हज़ार तो क्या तीन मिलियन कॉपीज़ तक बिकी है, टू और थ्री मिलियन कॉपीज़ तक। तो इसलिए उम्बर्टो कहते हैं कि शायद ये जो मेरी बुक की सक्सेस है वो एक मिस्ट्री ही है, और अगर मैं इसी बुक को दस साल पहले लिखता, दस साल बाद लिखता तो सिचुएशन जो है वो डिफरेंट होती। तो इस तरीके से एक Interview का एक्सट्रैक्ट आपको बताया गया है, और उससे पहले आपको पार्ट वन में Interview के बारे में थोड़ा सा ब्रीफ इंट्रोडक्शन दिया, उसको थोड़े नेगेटिव एस्पेक्ट के बारे में बताया हुआ है। तो इस तरीके से हमारे जो चैप्टर है वो फाइनली खत्म होता है। आई होप आपको मेरे पढ़ाने का तरीका और वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी। इंस्टाग्राम एंड टेलीग्राम पर ज़रूर फॉलो कर लेना। So if you like the video and the explanation then please like, share, comment and subscribe the channel. Thank you so much.